नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं न्यूज़ 18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें जिससे आज के दिन को और भी खूबसूरत हम बना सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए आप तो जानते ही हैं कि हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, यदि आपको नहीं पता है तो आपको उदाहरण देके बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 24 यानी कि 24, तो 2 और 4 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 6, तो 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 1 सितंबर 2023। आज की तारीख नंबर 1, जिसके की स्वामी है सूर्य, अपने आप में प्लैनेटरी सिस्टम के सबसे ज्यादा पावरफुल प्लैनेट। कहीं ना कहीं जब भी सन एनर्जी होती है तो ऑटोमेटिकली जो व्यक्ति का जो एक कर्म की जो शक्ति होती है, वो बल जो होता है वो बढ़ जाता है, क्रिया शक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा जागृत हो जाती है। तो कहीं ना कहीं हमारे शरीर में भी जो सूर्य नाड़ी होती है उसका उपयोग हम कब करते हैं, जब हमें शारीरिक बल से संबंधित कोई कार्य करना होता है। और सूर्य की जो एनर्जी है, जो उनकी एक पावर है, कहीं ना कहीं जो वो एक एनर्जी जो हम फील करते हैं, वो उष्णता जो हम महसूस करते हैं, जो ऊर्जा हम महसूस करते हैं, वो सारी कहीं ना कहीं हमारा जो बॉडी का जो एक सिस्टम होता है, जिसे कि हम नर्वस सिस्टम कहते हैं। अगर मैं आध्यात्मिक स्तर की बात करूं तो हमारे चक्रों का जो एक प्रॉपर एक सिस्टमैटिक तरीके से जो ढंग बना हुआ है, तो उस सारी ब्लॉकेजेस को, उसमें किसी प्रकार की जो ब्लॉकेज आती है उसको वो रिमूव करती है उनकी एनर्जी। तो कहा जाता है कि थोड़े समय के लिए सनबाथ लेना चाहिए। उसके पीछे फिजिकली हीलिंग का कारण तो है ही है, मेडिकली कारण तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ आध्यात्मिक दृष्टि से भी अगर हम देखें तो चूंकि आपने देखा होगा कि हमारे जो क्रिस्टल्स होते हैं उनको चार्ज करने के लिए, ऐसे तो मून एनर्जी का उपयोग करते हैं क्लेंजिंग के लिए, लेकिन जब हम चार्जिंग की बात करते हैं तो वहां पर सन एनर्जी की बात की जाती है। किसी भी चीज को अगर ऊष्मा देनी है, जागृत करना है, तो सूर्य की ऊर्जा में हमें होना चाहिए। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक 1 के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन, हमें क्या डिवाइन गाइडेंस दी जा रही है। और मूलांक 1 के लिए हमें गाइड किया जा रहा है आज 1 सितंबर 2023 के लिए। लो जी, हमने सूर्य की बात की, नंबर 1 जो है वो सूर्य का ही मूलांक होता है और यहाँ देखिए नंबर 1 मूलांक के जो स्वामी है सूर्य। तो आज का जो दिन है वो सन को डेडिकेटेड है। स्वाभाविक सी बात है, आपकी जो ऊर्जाएं हैं आज वो बहुत ज्यादा पावरफुल रहने वाली हैं। जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे सफलता सुनिश्चित ही मिलेगी, क्योंकि सितंबर का महीना चालू हो चुका है और सितंबर मंथ नंबर 9 का होता है, जो कि मंगल का अंक होता है और वैसे ही बहुत ज्यादा हाई एनर्जीज हमें प्राप्त होती हैं, डिवाइन एनर्जीज, यूनिवर्सल एनर्जीज हमें मिलती हैं और आज कहीं ना कहीं आपको वो मिल रही है सन एनर्जी के साथ।
तो आज का दिन बहुत अच्छा है, स्पेशली कम्युनिकेशन में। अगर आपका कोई काम है जहां पर आपको अपनी बात को कम्युनिकेट करना होता है, प्रेजेंटेशन देनी होती है, या फिर आप राजनीति में हैं, या फिर ऐसे किसी स्थान पर जहां की आपको किसी भी विषय के बारे में बोलना होता है, बोलने का काम होता है, तो आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा है, सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 2 के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है मूलांक 2 के लिए वाटर गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप थोड़ा सा इमोशनली हैवीनेस महसूस कर सकते हैं। अपनी चीज़ों को बयान करने में थोड़ी आपको परेशानी होगी क्योंकि लोग आपको नहीं समझ पाते हैं, खास तौर पर इमोशनली, क्योंकि आप मूलांक 2 जो है चंद्रमा का होता है और बहुत ज़्यादा आप इमोशनल फील करने वाले हैं, लेकिन अपने इमोशंस को किसी को चूंकि समझा नहीं पाएंगे तो कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं। तो डिवाइन आज आपको क्या गाइड कर रहे हैं कि सबसे पहले तो जो भी प्रोफेशनल आप काम करने जा रहे हैं, ऑफिस वर्क प्लेस से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, वहां पर बिल्कुल भी अपने इमोशंस को बीच में लेकर ना आए, अन्यथा परेशानी हो सकती है। और कहीं ना कहीं आपको खुद के लिए आज समय निकालना है, अपने इमोशंस को देखना है साक्षी भाव में। साक्षी भाव में देखने का अर्थ होता है कि आप इमोशन को अपने भीतर से बाहर निकलता देख रहे हैं कि आपको क्रोध आ रहा है या आपको रोना आ रहा है, लेकिन आप उसके साथ अटैच नहीं हैं। यकीन मानिए ये जो भी कुछ हो रहा है आपकी बेहतरी के लिए हो रहा है, क्योंकि किसी भी प्रकार की ब्लॉकेज हमारी बॉडी में ठीक नहीं होती, फिर वो चाहे इमोशनल ब्लॉकेज क्यों ना हो। आइए जानते हैं मूलांक 3 के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 3 के लिए हमसे कहा जा रहा है, मून का कार्ड है। ओ my God, आज की जो रीडिंग्स हैं वो सन एंड मून को डेडिकेटेड है। कहीं ना कहीं आपको मूलांक 3 के जातकों को कहा जा रहा है कि आज आपका जो एक इंट्यूशन पावर है, आज आपकी जो अंतरात्मा के साथ जो आपका कम्युनिकेशन है वो बहुत स्ट्रांग होने वाला है। इसका मतलब साफ है, डिवाइन आपको क्या गाइड कर रहे हैं, आज के दिन दूसरों पर भरोसा ना करें, दूसरों पर आश्रित ना हो। कोई अगर आपका कार्य है जो आपको पूर्ण करना है, इसके लिए दूसरों का फेस देखने की जरूरत नहीं है कि कोई आए और आपकी हेल्प करे, आपका काम पूर्ण हो, बल्कि आज आपको खुद से कुछ डिसीजन लेने पड़ सकते हैं। अब ये डिसीजन जो हैं वो आपके लाइफ को लेकर भी हो सकते हैं, करियर को लेकर भी हो सकते हैं, रिलेशनशिप को लेकर भी हो सकते हैं। कुल मिला के जो भी कोई आप डिसीजन लें वो किसी दूसरे से प्रभावित नहीं होने चाहिए, बल्कि आज आप अपने आप से, अपनी अंतरात्मा से, कहा जाता है ना कि हमारी अपनी अंतरात्मा, हमारा हायर सेल्फ जो होता है वही हमारा गुरु होता है। तो आज आपको कनेक्ट होना है अपने गुरु से और उसके बाद आपको कोई निर्णय लेना है, लेकिन लेना खुद को ही है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 4 के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 4 के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑरेकल का कार्ड है। जब भी ऑरेकल का कार्ड आता है तो आपको कहा जाता है कि महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले थोड़ा सा रुकिए, कहीं ज़रूरी कागजात पे सिग्नेचर करने से पहले थोड़ा सा रुकिए। कुल मिला के आपको थोड़ा सा आगाह किया जा रहा है कि हड़बड़ा के कोई भी कार्य नहीं करना है, क्योंकि जो भी कार्य आप करने जा रहे हैं, मान लीजिए किसी प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, किसी से आप पैसा उधार लेने या देने जा रहे हैं, कुछ भी ऐसा करने जा रहे हैं, तो अभी थोड़ा सा रुक जाइए। This is not the right time. अभी आपको उस विषय के बारे में और भी ऐसी कोई जानकारी प्राप्त हो सकती है जो कि आपके चीज़ों को बदल के रख देगी। हो सकता है कि आप अपना डिसीजन चेंज कर लें। तो कुल मिला के आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, हड़बड़ाना नहीं है, हड़बड़ाएंगे तो नुकसान होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 5 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें बता रहे हैं आज 1 सितंबर 2023 मूलांक 5 के लिए। और हमसे कहा जा रहा है, ओ my God, card repeat हुआ है, ऑरेकल का कार्ड है फिर से। मूलांक 5 के जातकों को भी सचेत किया जा रहा है कि आज किसी भी प्रकार की हड़बड़ी ना करें, जो भी कोई कार्य करें बहुत ही तसल्ली से करें। जितना ज़्यादा शांति के साथ काम करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको सक्सेस मिलेगी, सक्सेस के चांसेस हैं। अदरवाइज नुकसान हो सकता है, क्योंकि हड़बड़ी में लिया गया जो भी कोई निर्णय होगा वो दीर्घकालीन नहीं होगा, बल्कि आप प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। तो सोच समझ के कोई भी डिसीजन आपको आज लेना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 6 के लिए हमें कहा जा रहा है अर्थ गार्डियन का कार्ड है। तो सबसे पहले तो मूलांक 6 के जातकों से हम कहना चाहेंगे कि अर्थ गार्डियन का कार्ड जब भी आता है तो नो डाउट सक्सेस आपके पास है, आपको सफलता मिलेगी, आपको मेहनत का अच्छा परिणाम आज के दिन प्राप्त होगा, लेकिन साथ ही साथ आपको ग्राउंडेड भी रहना है। कहा जाता है ना, कितना ही ज़्यादा उड़ लो लेकिन पैर ज़मीन पर होने चाहिए। तो आज के दिन आपकी ग्राउंडिंग होना, आज के दिन आपकी रूटिंग होना बहुत ज़रूरी है। तो आज आपको अपने ऊपर ध्यान देना है, कहीं आपका ईगो तो हाई नहीं हो रहा है। अपनी ईगो को, अपने एंगर को आपको अपने कंट्रोल में रखना है, बैलेंस रखना है। This is very important. आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 7 के लिए हमसे कहा जा रहा है गार्डियन एंजल का कार्ड है। पहली बात तो मूलांक 7 के जो जातक होते हैं कहीं ना कहीं स्पिरिचुअली काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं, बहुत अच्छी जानकारी हो सकती है अगर आप प्रयास करें तो। मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ जो प्रयास करते हैं चीज़ों को पाने का। तो कहीं ना कहीं आपको आज गाइड किया जा रहा है। हो सकता है पिछले कुछ समय से आप कोई चैलेंज महसूस कर रहे हो, आपके करियर में भी हो सकता है, रिलेशनशिप में भी हो सकता है, यहाँ तक कि किसी प्रकार का जो है ना आपको हर्ट हो सकता है। तो आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं, आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। तो पहली बात तो अकेलापन महसूस ना करें, क्योंकि आपके गार्डियंस, आपके डिवाइन एंजल्स जिनकी आप प्रार्थना करते हो, आपके अपने इष्ट देव, गुरुदेव, उनकी कृपा दृष्टि आपके ऊपर है। So you are not alone. आपके इस चैलेंज में, इस विपरीत परिस्थिति में परमात्मा का पूरा पूरा साथ आपके साथ है, ठीक है। तो आपको धीरे धीरे इस परिस्थिति से वो उबारेंगे भी। किसी भी प्रकार की परेशानी अगर आपको आज होती है तो थोड़ी सी देर ध्यान कर लें, थोड़ा सा प्रार्थना कर लें, क्योंकि आपकी प्रार्थना सुनी जा रही है। तो कुल मिला के जो भी कोई आप कार्य करें उसमें अकेलापन महसूस ना करें, और आप जो भी कुछ काम करेंगे ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि मिरेकुलसली कहीं ना कहीं से आपको सहायता अवश्य मिलेगी। हो सकता है कि आपके कोई फ्रेंड आपकी सहायता के लिए आ जाए, आपका परिवार आपकी हेल्प करने के लिए आ जाए। तो आज के दिन आपको हेल्प के लिए भी ओपन रहना है, फिर वो चाहे डिवाइन से हो, और कहीं ना कहीं अगर लोग आपके पास आते हैं तो उसे डिवाइन की ही ब्लेसिंग मानिएगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमें हमारे एंजल्स एंड सिस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 8 के लिए हमको कहा जा रहा है, she wolf का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है थोड़ा अपने कार्य में पैशन दिखाइए। एज यूजुअल आप बहुत ज़्यादा जो है ना, ठीक है चीज़ें हो रही हैं, अपनी गति पकड़ रही हैं, ऐसे करेंगे और सफलता को पाना चाहेंगे तो कैसे हो सकता है? दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। आपको क्या करना है कि आपको अपने काम में थोड़ा पैशन लेकर आना है। जो भी प्रोफेशन में आप हैं थोड़ा उससे प्रेम दिखाना आज ज़रूरी है, फिर वो चाहे रिलेशनशिप में हो या वो आपके करियर में हो। आज के दिन आपका पैशन ही सफलता का कारण है। अगर आपको काम में इंटरेस्ट नहीं आ रहा है तो you should upgrade your knowledge, या फिर अपने इंटरेस्ट को आप डेवलप करने के लिए कोई और कोर्स कर सकते हैं, अपने आप को बेहतर बनाने के लिए कुछ ट्राई कर सकते हैं, आपको अपने आप को अपग्रेड कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन अपने भीतर ला सकते हैं। वो किसी भी प्रकार का हो सकता है, नॉलेज का हो सकता है, लुक्स का हो सकता है। कुल मिला के आज आपको क्लियर कहा जा रहा है, आपको पैशनेट होना बहुत जरूरी है आपकी सफलता के लिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 1 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमको कहा जा रहा है, वाह, मैजिक गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की जो एनर्जीज हैं वो बहुत पावरफुल है। मैंने आपसे पहले ही क्या कहा कि सबसे पहले तो आज का दिन जो है वो सन एनर्जी हमें मिल रही है। दूसरा, सितंबर महीना शुरू हो चुका है। सितंबर मतलब नंबर 9 जो कि मंगल का अंक है और बहुत ही पावरफुल हाई एनर्जी वाला है। और चूंकि आपका मूलांक भी है नंबर 9, तो देखिए वही रेजोनेट कर रहा है। कहीं ना कहीं आप जो बात करेंगे लोग आपसे आकर्षित होंगे। आप जिस भी प्रकार का कार्य कर रहे हैं लोग आपसे इंस्पायर होंगे, आपको एडमायर करेंगे, आपकी चीज़ों को सराहा जाएगा, आपकी बातों को सुना जाएगा। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है और आज आप बहुत अच्छा महसूस करने वाले हैं। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।